Welcome back to Abhyuday Classes UP. इस वीडियो में हम समझेंगे विज्ञान संग्रहालय के बारे में, संक्षिप्त में ही समझेंगे, चर्चा करेंगे विज्ञान संग्रहालय क्या होता है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। जैव विज्ञान शिक्षण का मुख्य उद्देश्य छात्रों को प्राकृतिक एवं सामाजिक वातावरण से संबंधित उन सभी वैज्ञानिक तथ्यों एवं सिद्धांतों का ज्ञान कराना होता है, जिनके द्वारा वे दुनिया को ठीक प्रकार से समझकर अच्छी तरह क्या करें, जीवन यापन करने में समर्थ हो सकें। ठीक है, इन वैज्ञानिक तथ्यों, सिद्धांतों एवं क्रियाओं का ज्ञान कक्षा में केवल इनके बारे में बातें करने से नहीं हो सकता। इनके बारे में अच्छी प्रकार व्यवहारिक एवं उपयोगी ज्ञान प्राप्त करने के लिए इनको इनके प्राकृतिक एवं स्वाभाविक रूप में देखना अनिवार्य होता है। ठीक है, इसका अर्थ यह है कि छात्रों को इससे संबंधित प्रत्यक्ष अनुभव, जो कि देख सके, छात्र अनुभव कर सके, प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त करने के लिए बार बार बाह्य जगत में ले जाया जाए। परंतु क्या यह सदैव संभव होता है? बिल्कुल नहीं होता है, सदैव ये संभव नहीं हो पाता है। इसलिए यह विचार किया जाता है कि क्यों न बाह्य जगत की इन सामग्रियों को स्कूल में भी इकट्ठा किया जाए, ताकि छात्रों से उनका समय पर निरीक्षण किया जा सके। जैव विज्ञान संग्रहालय यानी कि विज्ञान संग्रहालय की स्थापना इसी दिशा में सोचने का ही एक परिणाम है। आगे देखते हैं। इस तरह जैव विज्ञान संग्रहालय से हमारा तात्पर्य उस स्थान से है जहां बाह्य जगत से एकत्रित की गई अथवा छात्रों द्वारा जो स्वनिर्मित वस्तुएं होती हैं या बाह्य जगत से भी एकत्रित की जाती हैं अथवा नमूनों को वैज्ञानिक ढंग से सावधानी से रखकर उनका इस तरह से प्रदर्शन किया जा सके कि छात्र उनका भली भांति निरीक्षण करके उनसे संबंधित उपयोगी ज्ञान को क्या कर सके, ग्रहण कर सके। इस प्रकार से बाह्य जगत से कुछ चीज़ें, विज्ञान से संबंधित चीज़ें एकत्रित की जाती हैं। उसमें क्या होता है, उसमें छात्रों द्वारा स्वनिर्मित वस्तुएं अथवा नमूने भी होते हैं जो वैज्ञानिक ढंग से क्या किया जाता है, सावधानी पूर्वक रखा जाता है, संग्रहित करके रखा जाता है और इस तरह से प्रदर्शन किया जाता है कि छात्र उनका भली भांति निरीक्षण करके उनसे संबंधित और उपयोगी ज्ञान ग्रहण कर सके, जान सके। इस प्रकार प्रत्येक विद्यालय में विज्ञान संग्रहालय का होना आवश्यक है, क्योंकि उसी की सहायता से हम छात्रों को वास्तविक पदार्थ या उनके नमूने या उनके प्रतिरूप यानी कि मॉडल आदि दिखाकर उनसे परिचित कराते हैं तथा उनका उनके वातावरण से संबंध स्थापित कर कर सकते हैं। तभी उनके ज्ञान की वास्तविक वृद्धि क्या होती है, संभव है। ठीक है, तो आज हमने इसमें शॉर्ट में, संक्षिप्त में पर अच्छी तरह भली भांति स्पष्ट रूप से समझा कि विज्ञान संग्रहालय क्या होता है। I hope अगर एग्जाम में पूछे विज्ञान संग्रहालय क्या होता है तो आप उसे लिख सके। ठीक है, सो गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ एक बार से चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर भी अवश्य कर देंगे। Thank you.